नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चाणक्य कोचिंग क्लासेस बहराइच में। जैसे कि आप लोग जब तैयारी स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि पेपर में क्या आ रहा है, कैसे आ रहा है और कितनी नंबर थ्योरी और कितना न्यूमेरिकल आ रहा है, क्योंकि अपनी स्टडी आप पेपर के अकॉर्डिंग ही सेट करते हो। तो इसके लिए आपको पुराने पेपर देखने होते हैं। तो उसी क्रम में मैं आपको आज दिखाने जा रहा हूँ। ये जो लिखा हुआ ना बीपी का मतलब आप समझ लीजिएगा, एक डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय का ये Back Paper है। बीपी का मतलब ये Back Paper 2015 का जो Back Paper हुआ था वो Back Paper है। अब देखते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। और एक एक पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, जिससे कि दोनों स्टूडेंट्स के कोई प्रॉब्लम ना हो। जैसे हिंदी में जिनको लेना है या हिंदी में ले सकते हैं। ये तीन घंटे का पेपर होता है, सौ नंबर का होता है। सेक्शन ए में जो है वो हमारे दस क्वेश्चन होते हैं और हर क्वेश्चन दो नंबर का होता है। ठीक, अब देख रहे हैं आप difference between interpolation and extrapolation. अब ये आपको आइडिया लेना है कि किस टाइप के क्वेश्चन इसके आते हैं। अब एक बार आप रीड करते चले जाइए, आराम से देखते जाइए कि सेक्शन ए में यहाँ पे न्यूमेरिकल पूछा जा रहा है। देख रहे हैं ना, न्यूमेरिकल सी नंबर है, डी है यहाँ पे। तो इस तरीके से, और ये सब इंग्लिश में। अब इंग्लिश के बाद यहाँ पे देखिए वही पे जो क्वेश्चन थे वो इस सीक्वेंस में हिंदी में दिए गए, यहाँ पे वो सब हिंदी में लिखे गए हैं। ठीक है, ये पेपर देखते जाएंगे आप, देख लीजिए अगर आपको समझना है, पेपर पूरा लेना है तो। अब सेक्शन बी, सेक्शन बी पे आते हैं तो सेक्शन बी में पाँच क्वेश्चन होंगे दस नंबर में, तीन पेज में लगभग आप लिखेंगे। इसमें थ्योरी और न्यूमेरिकल का जो है कॉम्बिनेशन होता है, आर लगा के क्वेश्चन दिया होता है। देखिए अब ये सेकंड नंबर ये न्यूमेरिकल है, लेकिन अब इसके और में आएंगे तो देखो ये थ्योरी दी गई है यहाँ पे, ये थ्योरी है, फिर वही हिंदी में यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो आर लगा के ना थ्योरी, थ्योरी दी गई है। अब ये देखिए तीन नंबर में तो पहले न्यूमेरिकल है, फिर आर लगा के थ्योरी दी गई है, फिर तीन के बाद ये हिंदी में है, जो लोग हिंदी में देखना चाहते हैं हिंदी में देख सकते हैं। फिर चार नंबर में, तो चार नंबर में भी देख रहे हैं पहला न्यूमेरिकल है, फिर देखेंगे तो दूसरा भी न्यूमेरिकल ही है। देखिएगा पहला और दूसरा ये probability का न्यूमेरिकल है और दोनों ये आपके न्यूमेरिकल ही हैं। अब यहाँ पे देखो फंस गया एक क्वेश्चन आपका, न्यूमेरिकल ही दोनों में दिया है। अब ये देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें एक थ्योरी है और एक न्यूमेरिकल है। इसके इंसर्ट लेना चाहें तो बीच में ले सकते हैं, आपको जो भी पेपर की ज़रूरत होगी। तो देख रहे हैं क्या थ्योरी आ रही है, कहाँ से आ रही है, ये चैप्टर डिसाइड करना। फिर सिक्स नंबर में ये न्यूमेरिकल है और इसके आर में थ्योरी लगी है, आर में ये थ्योरी देखो थ्योरी दिया गया। सेक्शन सी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, इसमें से दो क्वेश्चन करने होते हैं और हर क्वेश्चन पंद्रह नंबर का होता है, वो पाँच पेज में आपको थ्योरी में लिखना होता है। न्यूमेरिकल में ऐसी कोई कंडीशन नहीं होती है। अब ये सेवन नंबर जो है ये न्यूमेरिकल है, सेवन नंबर, सेवन नंबर देखो, अगर आपको तैयारी करनी है तो टाइम वेस्टिंग आपको नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप ऐसे ही इंटरटेनमेंट तो हो नहीं रहा है। अब देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनको बड़े आराम से आपको देखना है। देखो एट नंबर भी न्यूमेरिकल है और ये रिग्रेशन एनालिसिस का न्यूमेरिकल है, बहुत अच्छा न्यूमेरिकल है, हर साल लगभग रिपीट होता है। ये नाइन नंबर देखेंगे आप तो ये भी न्यूमेरिकल है। और टेन नंबर देखिए, ये भी न्यूमेरिकल है। फिर एलेवन नंबर, ये थ्योरी है, ठीक। अब लेकिन बट ये फार्मूला बेस्ड है थ्योरी, तो यहाँ पे ये पूरी तरीके से मतलब इसने फंसा दिया। इतना टफ पेपर मतलब नहीं आया। न्यूमेरिकल देखिए सेक्शन सी में फंस रहा है और सेक्शन बी में लगभग मान के चलो कि जैसे लगभग तीस नंबर आपका अगर न्यूमेरिकल आपके जो है को नहीं लगा पा रहे हैं तो तीस नंबर लगभग आपका एक बार छूट सकता है, गलत हो सकता है आपसे। तो इसलिए कुछ ना कुछ न्यूमेरिकल की हेल्प ज़रूर लीजिए और तैयारी करिए और बराबर चैनल के साथ जुड़े रहें। आपको अच्छी सी क्लासेस यहाँ पे मिलती रहेंगी और इसका पीडीएफ आपको लिंक दे देंगे, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। धन्यवाद।